दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे C H E versus S Y D यानी कि Chennai Super Kings versus Hyderabad के बीच में जो आपको आईपीएल 2022 का मैच देखने को मिलने वाला है। इसको कवर करेंगे तो दोस्त वीडियो आप लोग ध्यान से देखना, कौन से प्लेयर्स आप लोग अपनी टीम में रख सकते हो, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको कर सकते हो, सेफ ऑप्शंस कौन सी रहेगी, प्लस आपके लिए ग्रैंडली के लिए डिफरेंशियल ऑप्शंस कौन से प्लेयर बन सकते हैं, सभी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो आप लोग ध्यान से देखना, कहीं पर भी यार आप लोग स्किप मत करना। उससे पहले आप लोगों को पता होगा कि दोनों ही टीम्स अपने सभी मैचेज यहाँ पे हार चुकी है। चेन्नई की टीम ने तीन मैच खेले और ये अपने तीनों मैच हार चुकी है। हैदराबाद की बात करें तो दो मैच खेले और ये भी अपने दोनों मैच हार चुकी है। लेकिन फिर भी अगर देखें तो चेन्नई की टीम भैया हमेशा आईपीएल के अंदर टॉप की टीम होती है, लेकिन इस बार चेन्नई और मुंबई दो ऐसी टीम है जो इस बार भी बिल्कुल भैया नीचे की पोजीशन पे चल रही है, यानी कि चेन्नई मुंबई सुपर और बाकी हैदराबाद सबसे नीचे है। तो क्या आज के दिन में देखते भैया चेन्नई वर्सेस मुंबई दोनों टीम्स का भैया खाता खुल पाएगा विनिंग का, वो देखना पड़ेगा, क्योंकि चेन्नई का मैच आपको दिन में देखने को मिलेगा और एमआई भैया रात को खेलने वाली है। तो दोनों टीम शायद अपना पहला मैच आज के दिन में विन कर सकती है। तो दे लेकिन अपना जो फोकस रहेगा, अपना फोकस रहेगा कि अपनी जो हम लोग टीम क्रिएट करेंगे वो टीम परफॉर्म करनी चाहिए। तो किस प्रकार से प्लेयर्स को टीम में पिक करना है, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग एंड तक वीडियो में बने रहना। उससे पहले चैनल पर नहीं हो तो यार सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि आगे आने वाला आईपीएल का जो भी मैच रहेगा मैं आपको लिए सभी मैचेस कवर करने वाला हूं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से ऑन कर लेना, because जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियो वॉच कर पाओगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, because आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। Telegram Channel को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। क्या करना आपको सिंपली इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाना है, सबसे ऊपर टॉप में आपको एक पिंड comment मिल जाएगा, आपको वहाँ पे लिंक दिखेगा टेलीग्राम का, तो वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। और बाई चांस मान लीजिए अगर comment वाला लिंक काम ना करे तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे भी Telegram Channel का लिंक है, तो वहाँ से भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। Because toss होने के बाद की जो भी फाइनल टीम रहेगी या फिर वीडियो के बाद में बाई चांस मान लीजिए कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आती है तो आपको हमारे Telegram Channel पर ज़रूर मिल जाएगी, तो आप लोग Telegram Channel के साथ में ज़रूर से ज्वाइन हो जाना। मैच की बात करें तो देखो चेन्नई की टीम की स्पेशली मैं बात करूँ तो एक दो चेंजेस शायद आपको देखने को मिल सकते हैं, बाकी हैदराबाद की टीम में भी एक्सपेक्टेड है कि भाई शायद आपको एक दो चेंजेस देखने को मिल जाए। तो दोनों टीम्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में देखें निकोलस पूरन और एम एस धोनी, दो ऑप्शंस आपके पास में रहेगी। अगर आप लोग सेफ खेलना चाहते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि भाई आप निकोलस पूरन के साथ में टीम में चले जाना, क्योंकि देखो पूरन का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर रहेगा, सेकेंड डाउन पर मेरे हिसाब से ये बैटिंग करने आने चाहिए। बाकी एम एस का बैटिंग ऑर्डर देखोगे तो वो कम से कम आपको फिफ्थ डाउन पर तो एटलीस्ट ज़रूर से देखने को मिलेगा, क्योंकि चेन्नई की टीम के टॉप ऑर्डर में बहुत सारे बैट्समैन हैं यार जो अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। इवन बैटिंग सेक्शन में, ऑलराउंडर सेक्शन में भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। तो एमएस की बैटिंग काफ़ी नीचे आएगी, तो उसको ध्यान में रखते हुए निकोलस पूरन मेरे हिसाब से आपके लिए सेफ ऑप्शन रहेगा। तो मैं यहाँ पे निकोलस पूरन को टीम में रखूँगा। बाकी परफॉर्मेंस का अकॉर्डिंग देखो एमएस का मुझे ठीक ठाक लगा है, लेकिन निकलस पूरन भी यार काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर है इंडिया के साथ में, जो वेस्ट इंडीज़ की टीम ने टी ट्वेंटी सीरीज़ खेली थी वहाँ पे कमाल का परफॉर्मेंस करा था और ये टी टेन मैचेस में भी अच्छा करते हैं। बाकी आईपीएल के अंदर इनका यार पता नहीं उस लेवल का परफॉर्म नहीं देखने को मिलता। बैटिंग सेक्शन में आओगे तो सबसे पहले रॉबिन उथप्पा, राहुल त्रिपाठी, शिवम दुबे, केन विलियमसन। नीचे आओगे तो आपके पास में ऋतुराज गायकवाड़, अंबाती रायडू। कम से कम ये मान के चलो कि पाँच से छः ऑप्शन जो आपके पास में मैंने अभी बताई, यार सारे के सारे प्लेयर अपने आप में टॉप के प्लेयर्स हैं। अब आप यहाँ से पाँच से छः प्लेयर्स पिक करोगे तो फिर आपको पता है कि ऑलराउंडर सेक्शन में आपको कम प्लेयर्स पिक करने पड़ेंगे, बॉलिंग सेक्शन में आपको कम प्लेयर्स पिक करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले तो देखो मैं किसको टीम में रखूँगा, मैं नीचे आऊँगा, मैं ऋतुराज गायकवाड़ को टीम में रखूँगा। बयालीस परसेंट सिलेक्शन है, तीन मैचेज में लगातार फ्लॉप जा चुका है, एक मैच में रनआउट भी हुआ था। लेकिन यार किस प्रकार का प्लेयर है वो आपने आईपीएल 2021 के अंदर देख लिया होगा। देखो दो तीन चार मैचेस किसी भी प्लेयर के ख़राब जा सकते हैं यार, कोई बड़ा इशू नहीं है, लेकिन प्लेयर इंपॉर्टेंट है। अगर प्लेयर के अंदर टैलेंट है परफॉर्म करने का तो आप लोग उस प्लेयर के साथ में हमेशा रिस्क ले सकते हो। कोई ना कोई एक मैच ऐसा होगा जिसमें आपको वो पीछे वाले सारे मैचेस आपको कवर करवा के दे देगा। तो इस वजह से मैं देखो ऋतुराज गायकवाड़ को टीम में ज़रूर से रखने वाला हूँ। और वैसे भी बॉलिंग की अगर मैं बात करूँ तो दोनों टीम्स की बॉलिंग भी मुझे उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं दिखती, तो यहाँ से बैटिंग सेक्शन के प्लेयर मेरे हिसाब से आज के मैच में ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे। केन विलियमसन को टीम में रखूँ। अब देखो विलियमसन क्यों भैया ओपन करने आ रही है, मुझे एक्चुअल में वो चीज़ नहीं समझ आ रही यार। इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो मेरे हिसाब से या तो इनको वन डाउन आना चाहिए या फिर second down. Opening according to me इनको नहीं करनी चाहिए क्योंकि इनके पास में ऑप्शन ऑलरेडी अवेलेबल है यार। यहाँ पे राहुल त्रिपाठी इनके पास में जो ओपन कर सकते हैं, बट ये इनके साथ में भैया वन डाउन बैटिंग करवा रहे हैं, तो वो चीज़ मुझे हैदराबाद की ठीक नहीं लग रही। तो मैं चाहूँगा कि त्रिपाठी ओपन करना है अभिषेक शर्मा के साथ में, और फिर वहाँ पर देखो वन डाउन पर बैटिंग कर सकते हैं केन विलियमसन, क्योंकि इनकी एक्चुअल में पोजीशन वही है। ओपन ये बहुत कम करते हैं, कम तो क्या मेरे हिसाब से करते ही नहीं है इस साल आईपीएल में, पता नहीं इन्होंने क्या सोच रखा है ओपनिंग करने का, बट मुझे नहीं लगता कि वो चीज़ इनको रिपीट करनी चाहिए। ऊपर आओगे तो रॉबिन उथप्पा को मैं टीम में रखूँगा। अब शिवम दुबे देखो यार मिडल ऑर्डर में आके काफ़ी अच्छी बैटिंग करी है चेन्नई के लिए, बट सिर्फ इनकी पारी से यार टीम मैच विन नहीं कर सकती, क्योंकि बॉलिंग जो मैंने देखी ना तीन मैचेस में चेन्नई की, मुझे सबसे बेकार बॉलिंग लगी इस पूरी आईपीएल की दस टीम के अंदर। अगर मैं बात करूं सबसे बेकार बॉलिंग दिख रही है मुझे चेन्नई सुपर किंग्स की। एक भी ऐसा बॉलर नहीं यार जिसके साथ में ये उम्मीद करके चल सके कि चेन्नई की टीम मैच विन कर पाएगी। अब यहाँ पे देखोगे ऑलराउंडर सेक्शन में मोइन अली को इन्होंने क्यों टीम में रखा है, सबसे बड़ा रीज़न इनसे ना तो ये बॉलिंग करवाते हैं, एक ओवर से ज़्यादा ये बॉलिंग नहीं करते। दूसरी चीज़ सिर्फ इन्होंने बैटिंग के बेस पे मोइन अली को टीम में रख रखा है, और इनका भी भैया अलग ही शांग यानी कि अलग ही सिस्टम होता है। मोइन अली का पता नहीं क्या है कि मतलब हर बॉल पे ये हिटिंग करने की क्यों सोचते हैं। अब सामने वाला जो बॉलर है यार वो देखो मार तो खाने आया नहीं है, ठीक है। अब आप लोग हर बॉल पे हिटिंग करने जाओगे तो विकेट भी आपका डेफिनेटली जाएगा, ये चीज़ तो कंफर्म है। तो थोड़ा सा संभल के बैटिंग करनी पड़ेगी, अगर थोड़ा सा बुरा बॉल मिले तो ये हिटिंग कर सकते हैं, लेकिन अच्छी बॉल पे सिंगल डबल्स के साथ में भी खेला जा सकता है। तो मैं ये चाहूँगा कि मोइन अली को इनकी टीम यार ड्रॉप कर दे तो ज़्यादा बेटर है। और यहाँ पे इनके पास में ऑलरेडी काफ़ी अच्छी ऑप्शन है डेवन कॉनवे की। एक दो मैचेस खिला ही नहीं चला बंदा, कोई दिक्कत नहीं यार, काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर है। पचास का एवरेज है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में डेवन कॉनवे की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि ये बंदा वो प्लेयर है जो आपको हिटिंग भी करके दे देगा, प्लस आपको सिंगल डबल्स या फिर चौके छक्कों में भी आपको जो है अपनी पारी को बिल्ड करके दे सकता है, इसके अंदर वो टैलेंट है। लेकिन मोइन अली तो भैया सीधा हिटिंग करेगा और हिटिंग करने वाले प्लेयर मैक्सिमम नहीं चलते हैं, फ्लोप ही जाते हैं। एक दो मैचेस में तुक्के लगने वाली बात है अगर परफॉर्म निकल जाए तो। मैं चाहूँगा कि या तो देखो मोइन अली से अगर ये बॉलिंग करवाए कम से कम तीन ओवर तो भैया टीम में रखो, अदरवाइज इनको ड्रॉप करो, डेवन कॉनवे के साथ में जाओ, या फिर क्या करना है बॉलिंग सेक्शन में देखो बॉलिंग को अपना थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा चेन्नई को। यहाँ पे देखो वो दीपक चाहर तो अभी अवेलेबल है नहीं, तो यहाँ से एडम मिलने के साथ में जा सकते हैं। क्वालिटी बॉलर है यार टीम में, ज़रूर इनको खिलाना पड़ेगा अगर अपनी बॉलिंग को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करना है। तो यहाँ से बैटिंग सेक्शन में अभी के लिए देखो मैंने तीन प्लेयर्स को पिक कर लिया। ऑलराउंडर सेक्शन में सुंदर को और मोइन अली को, ड्वेन प्रेटोरियस को फिलहाल मैं टीम में रखूंगा। जड्डू को मैं अभी के लिए टीम में नहीं पिक करने वाला। और जड्डू ने लास्ट मैच में भैया कहाँ ऊपर बैटिंग करी थी आपने देखा होगा। चेन्नई ये टीम पूरी कोलैप्स करके गई थी भाई इनका बैटिंग ऑर्डर। एडन मराकरम को टीम में रख सकते हो, अच्छी ऑप्शन है। अभिषेक शर्मा को ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में आओगे तो सबसे पहले आपको बता दूँ यहाँ पर डीजे ब्रावो सबसे पहले मैं टीम में पिक करने वाला हूँ। उसके बाद में देखो तो भुवनेश्वर कुमार को यार मैं टीम में नहीं रखूँगा। क्यों नहीं रखूँगा? क्योंकि इनका बॉलिंग में मुझे कभी एक चीज़ फील ही नहीं होती कि ये विकेट लेना चाहते हैं या फिर इनको विकेट मिलेगा। कभी भी मुझे इनकी बॉलिंग देखी अब नहीं लगता, लेकिन हाँ एक टाइम था जब भुवनेश्वर कुमार एक क्वालिटी बॉलर ज़रूर थे, जो डेथ में भी भैया यॉर्कर डाल के अच्छी बॉलिंग करवा लेते थे, इनिशियल ओवर में भी अपना स्विंग के साथ में विकेट निकाल लेते थे। लेकिन अभी मुझे भुवनेश्वर कुमार की बॉलिंग में वो चीज़ नहीं दिखती कि यार इनको विकेट मिलेगा, तो उस वजह से मैं इनको टीम में नहीं रखूँगा। आप लोग रखना चाहो तो रख सकते हो, वो आपकी अपनी चॉइस रहेगी। उमर मलिक के पास में देखो पेस काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उस पेस के चक्कर में इनको मेरे हिसाब से ये नहीं समझ आता कि इनकी बॉल का टप्पा कहाँ करने वाला है। ये बस पेस के ऊपर रहते हैं, पेस जहाँ जाएगा ठीक है बॉल लेके जाएगा वहाँ जाएगी, तो वो चीज़ मुझे सही नहीं लगती। थोड़ा सा पेस के साथ में इनको अपना बॉलिंग का लाइन और लेंथ पे भी थोड़ा सा मेरे हिसाब से ध्यान देना चाहिए। अगर वो और सही हो जाएगी तो डेफिनेटली ये एक तगड़ा बॉलर निकल के ज़रूर से आ जाएगा। मुकेश चौधरी को मेरे हिसाब से इस मैच में भाई मौका नहीं मिलने वाला। इनकी जगह पे फिर से I think यहाँ पे आपको खेलता हुआ दिखेगा भैया कौन सा प्लेयर। तुषार देशपांडे को शायद एक बार फिर से इनकी टीम मौका दे सकती है। नीचे देखोगे तो यार हंगारगेकर काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ट्राई कर लेना चाहिए चेन्नई की टीम को। महेश थिक्साना को स्पिन में खिला लेना चाहिए, मोइन अली को नहीं खिला सकते भैया, थिक्साना को खिला लो, कम से कम आपकी बॉलिंग स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। क्योंकि 210 रन करने के बाद भी चेन्नई की टीम भैया डिफेंड नहीं कर पाई थी बॉलिंग के अंदर। सोच के देखो 210 रन यार टी ट्वेंटी मैचेस में काफ़ी ज़्यादा होते हैं, लेकिन बॉलिंग बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है चेन्नई की टीम की। तो अभी भी देखोगे तो मेरी टीम में यहाँ पे कितने प्लेयर आ चुके हैं, देखो दोस्त आठ प्लेयर मेरी टीम में अभी आपके सामने है। तो बॉलिंग सेक्शन से कम से कम आपको दो प्लेयर्स को अभी भी पिक करना है। तो यहाँ पे टी नटराजन को और मैं क्रिस जॉर्डन को टीम में रखूँ। अब मेरी टीम देखो दस प्लेयर्स की ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है।
मेनली तीन प्लेयर देखोगे चेन्नई की बैटिंग के मेरी टीम में आ चुके हैं। यहाँ से बॉलर्स देखोगे तो मेनली तो तीन बॉलर्स भी मैंने पिक कर लिए। अब आप लोगों के पास में ऑप्शन बचती है किसी एक प्लेयर की। आप लोग बैटिंग सेक्शन से लेना चाहो ले सकते हो, चॉइस आपकी रहेगी। बैटिंग सेक्शन में आपके पास में बहुत सारी ऑप्शन है। यहाँ पे Rahul Tripathi one down batting करना आएंगे शिवम दुबे के साथ में। मैं फिलहाल जाऊँगा, क्यों जाऊँगा यार, क्योंकि आपको बता दिया भाई। देखो मिडल ऑर्डर में आके चेन्नई की टीम की साइड से अगर किसी ने सबसे बढ़िया बैटिंग करी है तो वो है शिवम दुबे। लेकिन बॉलिंग के अंदर इन्होंने भी एक मैच अपनी टीम को हरवा दिया था। एक ओवर में पच्चीस रन कितने I think ऐसे कुछ दिए थे। तो बॉलिंग मुझे नहीं दिख रही चेन्नई की टीम में। बैटिंग में इनको यार कितने रन करने पड़ेंगे, दो सौ दस रन करने के बाद भी ये टीम अगर मैच वो हारती है तो फिर इनकी टीम के भैया पता नहीं ढाई सौ के प्लस इनको शायद स्कोर करना पड़ जाए। चीज़ तो वही देखने को मिलती है क्योंकि जिस प्रकार की इनकी बॉलिंग देखने को मिली है। अब फाइनली प्लेयर का सिलेक्शन आप लोग करोगे, लेकिन मैं चाहूँगा कि मोइन अली को टीम ड्रॉप कर दे तो ज़्यादा बेटर है। रॉबिन उथप्पा वन डाउन खेल सकते, कोई दिक्कत नहीं है। डेवन कॉनवे को खिलाओ आप लोग, या फिर भैया कोई एक बॉलर एटलीस्ट खिलाओ जो आपकी बॉलिंग को कम से कम थोड़ा स्ट्रॉन्ग करे। अगर आपकी टीम बड़ा स्कोर नहीं भी कर पाती, एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक भी जाती है, तो आपके पास में एटलीस्ट ऐसा बॉलिंग ऑप्शन होना चाहिए जो आपकी टीम को शायद वहाँ पर मैच विन करवा दे। और ऐसी बेकार बॉलिंग के साथ में खेलोगे तो मुझे नहीं लगता कि चेन्नई की टीम एक बार फिर से दो सौ दस रन बनाने के बाद भी मैच विन कर सकती है। लेकिन सामने आज हैदराबाद की टीम है जिनकी बैटिंग उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो आज चांसेस बन सकते हैं भाई चेन्नई की टीम के कि शायद मैच विन कर जाए। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देखो, सबसे पहले तो ऋतुराज गायकवाड़, उसके बाद में केन विलियमसन, रॉबिन उथप्पा, ठीक है, ये तीन प्लेयर। उसके बाद में देखोगे तो वॉशिंगटन सुंदर, चार प्लेयर आपके पास में ऑप्शन है। अभी भी आपके पास में रविंद्र जडेजा की ऑप्शन है, ट्राई करना चाहो कर सकते हो। एडन मार्करम की ऑप्शन है, लेना चाहो ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो टीम सिलेक्शन में आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आई है आज के मैच में, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर हैं जो आपको बैटिंग और ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है वो। लेकिन ये एक देखो बेस्ट टीम है, इसको फाइनल टीम मत समझना, क्योंकि मैं इस टीम में ज़रूर से चेंजेस करूंगा। और चेंजेस करूंगा मैं देखो भाई टॉस के अकॉर्डिंग। टॉस के अकॉर्डिंग क्यों करूँगा, क्योंकि टॉस के हिसाब से मुझे प्लेयर्स को पिक करना पड़ेगा, कौन सी टीम फर्स्ट बैटिंग करने आ रही है, सेकंड बैटिंग कौन सी टीम करेगी, उसके अकॉर्डिंग बॉस देखो टीम में चेंजेस डेफिनेटली होने वाले हैं। तो फाइनल टीम जो आपको मिलेगी ना वो हमारे Telegram Channel पर मिलेगी। तो आप लोगों को क्या करना है, देखो Telegram Channel को आप लोगों को ज़रूर से ज्वाइन करना है। अब किस प्रकार से ज्वाइन करना है एक बार आपको फिर से बता देता हूँ। इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर आपको टॉप में एक पिंड comment मिल जाएगा, लिंक है वहाँ पे सिंपली ज्वाइन कर लेना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी फाइनली किसको कर सकते हो मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट देखा होगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। स्टैट्स मैंने आपको इस वीडियो में नहीं दिए बॉस, क्योंकि थोड़ी सी तबीयत भी डाउन थी। दूसरी चीज़ टाइम काफ़ी कम बचा हुआ था अभी, अगर मैं स्टैट्स पे काम करने बैठता और आपको पता है कि मैच भैया तीन बजे स्टार्ट होने वाला है तो उतना टाइम नहीं बचता फिर। लेकिन आपको जो चीज़ें बता दी, अगर इसके अकॉर्डिंग भी आप लोग अपना टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करते हो तो डेफिनेटली आपकी टीम बढ़िया परफॉर्म कर जाएगी। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और इस मैच में आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।